हलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर अलियन्वर कुरेशी लातुर महराश्टर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ कंसल्टन्ट में फ्रेंड्स आज हम सीपी आर के बारे में एक डिटेल डिसकेशन करेंगे सीपी आर किसी केते हैं सीपी आर का मतल मतलब जब इसी पेशेन को दिल का दारा पुड़ता है करड़ बैख इस इस आता है तो वो फोटो आप देख रहें हैं दोस्तों कि से मंॉट-टु-मॉट्रेसपएर बोलते हैं जब हम छाती दबाते हैं सीपियार देते वाद में उस वाथ में मॉट-टूवहोट रस्परे CPR से क्या होता है उसका हार्ट को चालना मिलती है। उसका हर्ट क抓 होता है, But mouth to mouth respiration से उस use ौस के फेपड़ोँ सांस परे दोस्तों ये बहुत ही एक अच्छी टेखनिक है। इससे patient को बछुन मदद मिलती है और इससे patient की जो सांस है वो फिर से चालोर को छोटा है मेडिकल फील्ड में अब इसका यूज थोड़ा कम होता है क्योंकि हमारे मेडिकल फील्ड में या हमारे मेडिकल साइंस में अभी हमारे पास आम्मू बैग बोलकर एक साहित होता है एक इंस्ट्रूमेंट होता है उससे हम पेशन्ट को सांस देते हैं तो यह एक संकल्पना है स सब्सक्राइब कर दोस्तों आगे इसके उपर और चर्चक करेंगे यहां एक प्रतेक्षि कर रहा हूं मैं एक स्टुडेंट को एक विध्यारती को सीप्यार कैसा देना है उसके वारे में बता रहा हूं आप इसको गौर से देखिए आपको बैट के पोजिशन लेना चाहिए आपने पेशन्ट के बाज़ों में इस तरीके से बैटना चाहिए फिर इस लड़की ने जैसा हाथ रखा है उसके जैसा हाथ रखना चाहिए आपने मिडल में से क्लाइन करना चाहिए और नीपल से क्लाइन करना चाहिए और जहां पर मिट लाइन होती है वहां पर आपने हील से आपके हैंड से वहां पर हाथ रख कर उसको दबाना चाहिए दोस्तों इसके हाथ सीधे नहीं है अभी इसने हाथ सीधे किये हैं और जोर से दबान चाहिए minimum five centimeter इतनी उसकी depth रहना चाहिए और उसकी speed रहना चाहिए 100 compressions per minute और इसे कहा जाता है push hard push fast minimum interruptions 100 compression per minute and provide proper chest recoil आपको proper chest recoil चेस्ट को बराबर उपर आने दना चाहिए फ्रेंट्स जैसे आप CPR देना शुरू करते हैं इमिडियेटली आपने दूसरे किसे वेक्ति को medical help के लिए phone करने के लिए बोलना चाहिए ambulance बुलाने के लिए बोलना चाहिए या जल्दी से जल्दी गाड़ी करने के लिए कहना चाहिए और इमिडियेटली आपने CPR स्टार्ट करना चाहिए जैसा ही हमने आपको बताया है उस तरीके से आप उसको CPR देना चाहिए 30 to 2 यह formula अपनाना चाहिए और अगर कोई patient या कोई वेक्ति कोई ठेडर में या कोई public place में unconscious हुआ है वहाँ पे एडी बोलकर एक मशीन होती है जिसको हम एक्टमेटेड एक्स्टरनल डिप्लिबिल्टेड बोलते हैं अगर वह available है तो उसको वहाँ पे आवेलेबल करने के लिए वह वेक्ति को आपने बोलना चाहिए उससे भी patient को रिदम चेक किया जाता है और शौक दिया जा जान लो कि जब तक आप hospital को रन करते हैं तब तक भी आपने कभी CPR patient को देते रहा और mouth to mouth respiration दिया तो चांस हो सकता है कि वह patient की जान बच सके क्योंकि आपने यह सुना होगा कि कोई भी injury या कोई भी unconscious होता है तो एक golden hour बोलकर एक संकलपना होती है golden hour मतलब एक घंटे के अंद अच्छी लेगी है तो इसको शेर करो forward करो और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करो और मुझसे जुड़े रहो थैंक फ्रेंट्स CPR देते होता आपको यह formula ज़रोर ध्यान रखना चाहिए 30 to 2 30 to 2 क्या है इसमें 30 बार आपको दबाना है और दो बार आपको mall to mall respiration देना है ऐसा पांच साइकल होते हैं आपको दो मिनिट में पांच साइकल कम्प्लीट करना है 30 to 2 30 बार चेस्ट दबाना है और दो बार मॉक्त मॉट रस्परिशन करना है मैं CPR के बारे में चार बाते आपको समझाया है पुश हाट जैकानों है और आपको कोई दूसरा बुला रहा है और दूसरी द्रफ कुछ हो रहा है तो दद्ियान नहीं देना चाहिए आपका फोन बजिल कि तरफ आपको दरब्हों नहीं देना काई यह त और अध्य और हैपर divoty ये एक इसमें रता है पोस्भे है minimum compression minimum interruptions है और आवाइड hyper ventilation कभी-कभी हम ज्यादा उसको सांस भी देते हैं वह भी हमें हवाइड करना चाहिए minimum उसका चेस्ट इंक्रीज विने चेस्ट को राइस होने तक ही हमें उसे सांस देना है उसको करते हैं दोस्तों यह चार चीज़े जो हैं इसको CPR के कंपोनेंट केते हैं यह आप थैन में रखिए आगर कोई मेडिक को इसको सुन ले तो उसके भी फायदे का इस इन्फॉर्मेशन को हर वेक्ति तक पहुंचाए इसे ज्यादा से ज़दा शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करें मैं हो आपका दोस्त डॉक्टर लियर्व कुरिशी थैंक यू